दोस्तों नमस्कार जिवर एरपोर्ट के आसपास के इलाके की अपडेट है जिवर एरपोर्ट के पास चार नए सेक्टर विक्सित किये जाएंगे इन सेक्टरों को विक्सित किये जारेंगे तैयारी अमना विकास प्राधिकर्ण ने सुरू कर दी है कौन-कौन से होंगे ये और किस सेक्टर के लिए कितनी जमीन किसानों से आपसी सहमती के आधार पर प्राधिकर्ण और जिलाप्रसासन अधिगरत करेगा और किस सेक्टर में क्या क्या होगा, क्या चल रही या कारवाई कव होगी जमीन अधिगर्ण की प्रकरिया सुरू और कौन-कौन से गाउं की जमीन जा रही है, जेवर एरपोर्ट के पास इन चार नए सेक्टरों में, इसमद में क्या है पूरा अब डेट, आएए देखें सासन की अनुमती के बाद किसानों से आपसी सहमती के आधार पर चार सेक्टरों के लिए कुल 378 एकड जमीन का अधिगर्ण होगा, सेक्टर 5, 6, 7 और 8 जेवर एरपोर्ट के पास बसाए जाएंगे, इन में सबसे बड़ा सेक्टर 7 होगा और सबसे छोटा सेक्टर 8 होगा, 1167 एकड जमीन पर और सेक्टर 8, 810 एकड जमीन पर बसाया जाएगा, सेक्टर 5 आवासिय होगा, इसमें 2000 आवासिय भूखंड की स्कीम होगी और 50 प्रत्सत जमीन पर गुरुप हाउसिंग की तैयारी यमना विकास प्रादिक्र कर रहा है, सेक्टर 6 और 2 होगा, सेक्टर 7 औ अब आईए यह भी जाने कौन सा सेक्टर किस गाउं के समीप होगा सेक्टर आठ नगला सहपुर और मुडरे गाउं की जमीन के आसपास होगा सेक्टर साथ कानपुर और मिलक करीमाबाद की जमीन पर होगा सेक्टर 6 भरा भीकनपुर गाउं के आसपास होगा और सेक्टर 5 बीरंपुर आकलपुर गाउं की जमीन पर होगा यमना विकास प्रादिकन जेवर एरपोर्ट से उडान सुरू होने से पहले इन चार नए सेक्टरों को बसाना चाहती है इसके लिए तेजी से काम सुरू हो गया है जो भी अपडेट होगा हम लगातार आपको उपलब्द कराएंगे दोस्तो लगातार हम आपको जेवर एरपोर्ट, यमना विकास प्रादिकन और न्सियार के डवलप्मेंट की खबरें दिखा रहें आगे भी दिखाते रहेंगे नए साथी चनल को सब्सक्राइब कर बैल आकन जरूर दबाएं और दोस्तो इस वीडियो का लिंक भी अपने साथियों में जरूर सियर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को मिलती रहें निस्पक्ष खबर खुली परता सती शर्मा जफ्राबादी के साथ जागो हिंदुस्तान नमस्कार